नमस्कार, आप देख रहे हैं JANBHAWANA TIMES, आपके साथ मैं हूं अंकिता। मुख्यमंत्री भगवंत मान के नेतृत्व में punjab sarkar ने साल 2022 के दौरान प्रवासी पंजाबियों के अलग-अलग मामलों को हल करने के लिए कई ठोस कदम उठाए हैं, जिससे प्रवासी पंजाबियों को बड़ी राहत मिली है। पंजाब के एनआरआई मामलों से संबंधित मंत्री कुलदीप सिंह धालीवाल ने ये जानकारी देते हुए बताया कि एनआरआई पंजाबियों के मसलों और शिकायतों को जल्द हल करने के लिए जालंधर, एसएएस नगर, लुधियाना, मोगा और अमृतसर में दिसंबर महीने में एनआरआई पंजाबियों के साथ मिलनी प्रोग्राम किए, जिस दौरान एनआरआई पंजाबियों के मसले तुरंत हल करने के लिए संबंधित अधिकारियों को निर्देश दिए और बाकी बचे मुद्दों को एक तय समय सीमा के अंतर्गत हल करने के लिए भी कहा गया। मंत्री धालीवाल ने बताया कि 15 एनआरआई पुलिस थानों को अपग्रेड करने के लिए कुल 30 लाख रुपए जारी किए गए, जिससे वहां बुनियादी सुविधाओं में सुधार किया जा सके। उन्होंने बताया कि इसके साथ ही पंजाब में प्रवासी पंजाबी भारतीयों के मसलों के तुरंत निपटारे के लिए जल्द ही फास्ट ट्रैक अदालतें स्थापित की जाएगी। कैबिनेट मंत्री ने बताया कि जिलों में प्रवासी पंजाबियों की शिकायतों के निपटारे के लिए पीसीएस स्तर के अधिकारी नोडल अफसर के तौर पर तैनात करने का फैसला भी लिया गया है। इससे संबंधित मसलों और शिकायतों को जिला प्रशासन के सहयोग से जल्द से जल्द हल किया जा सके। उन्होंने कहा कि प्रवासी पंजाबियों के राज्य के मसलों को निपटारे के लिए पूरी तरह से गंभीर है और इनसे संबंधित कोई भी स्पेशल केस सामने आने पर संबंधित डिप्टी कमिश्नर और एसएसपी के साथ तालमेल करने की हिदायतें जारी की गई हैं। धालीवाल ने बताया कि पंजाब के विकास में प्रवासी पंजाबियों की भागीदारी को प्रोत्साहित करने और पंजाब में उनकी जड़ें और मातृभूमि के पोषण करने के लिए अपनी जड़ों के साथ जुड़ो स्कीम शुरू की गई है। इस खबर पर आपकी क्या है राय, जरूर बताइए। जुड़े रहिए JANBHAWANA TIMES के साथ। देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए आप हमारी website W W W dot the J B T dot com को लॉगिन भी कर सकते हैं। नमस्कार।